आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जानी जारे हैं जिन लोगों की राशी करक हैं उन लोगों के लिए दोस्तों उन जातकों के लिए आने वला वर्ष कैसा रहेगा बात करेंगे साल 2024 की और करकराशी वालों कीुआ चलिए दोस्तो बात करते हैं राशी चक्र की, चोथी राशी की, यानि की करक राशी की तो करक राशी भलके अगर बात करे साल 2024 की, तो ये वर्ष सबी करक राशी के जातों के लिए बहुत ही ज्यादा उत्तंग और बढ़िया रहेगा इस वर्ष आपको कहीं बड़ी उपलब्धियों से नवाजा जाएगा आपके कहीं अधूरे काम इस वर्ष पूरे होंगे जी हाँ दोस्तो वर्ष 2024 की शुरुआत से लिकर 30 अप्रेन 2024 तक देवगुरु ब्रसपती आपके दसमें भाव में गोचर करेंगे देवगुरु ब्रसपती के दसम भाव में गोचर करने से आपको उनका आशिरवाद मिलेगा और इस आशिरवाद से आपके भागे में व्रिदी होगी और आपकी किस्मत के बंद दरवाजे भी खुल जाएंगे जी हाँ आपको इस वर्ष एक साथ कहीं काम भी करने पड़ेंगे और अपनी मेहनत के कड़ी परदर्शन से आप सभी काम असानी से पूरे कर पाएंगे साल 2024 नौकरी पेशा लोगों की किस्मत सवारेगा इस वर्ष आपको कहीं ऐसे अफसर मिलेंगे जिसकी आपने कलपना नहीं की थी इस वर्ष आपके आर्थिक सिती बहुत ही ज़्यादा शानदर हो जाएंगे करक राशी के कारोबारियों के लिए वर्ष की शुरुआत से ही धन आगमन होने लगेगी किसी निवेश से भी आपको अच्छी खासी कमाई होगी बिजनस में लोग आपके फैंसलों की इस वर्ष इजद करेंगे देव गुरु ब्रस्पती का शुप परभाव आपका यश और मान समान तरक्की खोग दिल लवाएगा मई 2024 के बाद का समय भी आपके लिए आर्थिक द्रिश्टी से अच्छा रहेगा इस पूरे वर्ष में दोस्तों शनी दिव आपकी राशी के सप्तमभा में गोचर करेंगे जिस कारण आपके बिजनस से जुड़े लोगों में आपकी जैजैकार और बले-बले रहेगी आप जिस भी काम में हाथ डालेंगे वहां से कारोबारियों को तगड़ा लाप मिलेगा खास और से मशीनरी, लोहा और लैदर से जुड़े काम करने वाले वेपारियों की तो इस वर्ष किसमत खुल सकती है धन और संपती के द्रिस्टिक ओंड से वर्ष 2024 करकराशी वालों आपके लिए बहुत ही ज्यादा शानदा रहेगा वर्ष 2024 में ब्रस्पती और शनी कासे युक्त परभाव आपको इस वर्ष बूमी, भवन, वाहन, अबूशनो, आदी का सुख पर धान करेगा वर्ष 2024 के अंत का समय भी आपके लिए लाबदाय करेगा इस समय राहू का गोचर होगा जो की नवम भाव में होगा स्टूडंस के लिए विदेश जाने का सुनहरी मौका इस समय मिलेगा आपको इस वर्ष अपने जीवन साती के सयोग से भी कोई बड़ा लाब हो सकता है जो लोग नौकरी की तलाश में गुम रहे हैं उन्हें इस वर्ष एक अच्छी खासी नौकरी मिलेगी स्टूडंस के लिए भी ये साल बहुत अच्छा रहेंगा करकराशी के महलाओं के लिए भी अगर बात करेंगे तो ये वर्ष न के करियर के लिए बहुत ही खास रहेगा आपके आमदनी के सादनों में भी इस वर्ष बड़ोतरी होगी आप वर्क फ्रॉम हॉम ऑप्शन से भी अच्छा खासा कमा सकती है तो साल 2024 बिश चिक और करकराशी वालों के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा करकराशी के सभी जातकों के लिए साल 2024 शांदा रहेगा चलिए दोस्तों इस थार से बताते हैं आपको आने वाले वर्ष में आपकी आर्थिक स्थिति, करियर, नौकरी, लव लाइफ और हाल्थ कैसी रहेगी तो चलिए दोस्तों बताते हैं सबसे पहले हम आपको बताएंगे करकराशी वालों के लिए आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी आने वाले वर्ष में तो अगर बात करें करक राशी की आर्थिक राशी फलकी तो ये वर्ष आपको धन धाने की द्रिश्टी से बहुत ही शानदा रहेंगा वर्ष की शुरुआत से ही देव गुरु ब्रसपती आपके भागे में व्रीदी करेंगे आप जो जौब कर रहे हैं वहाँ पर आपको उन महरबान रहेगा आपको कम परियासों में भी अधिक लाव मिल सकता है यदि आप थोड़ी से भी कोशिश करेंगे तो आपको इस सवर्ष तगड़ा मुनाफ़ा हो सकता है मार्च से माई तक का समय आपके लिए अधिक फलदाई रहेगा लेकिन दोस्तों आपको अधिक कारे भार भी सवर्ष मिल सकता है कोई बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है जिसको निभाने में आपको बहुत अधिक दियान देना होगा बिजनस में आपको अपने सीनियर्स की सलावी काम आएगी इस वर्ष आप अपने परिवारी के माध्यम से यानि के अपने पिता या भाई के स्योग से बिजनस में खोई बड़ी डील क्रैक कर सकती हैं बिजनस में कई लोगों के साथ आपकी अच्छी बॉंडिंग बनेंगी और आपकी आमदनी के साधनों में बढ़तरी होगी आप अपनी परसेनलिटी से बड़े से बड़े और परसंता प्राप्त होगी, सम्मान, इनाम, कोई बड़ी उपलब्दी इस वर्ष आपके करीब आ सकती है, करकराशी वालों आप इस वर्ष अपनी एक अलग पहचान बनाने में काम्याब होंगे, नौकरी हो या बिजनस आपको दौलत, शोहरत, नाम और पहचान सब मिलेग आर्थिक द्रिस्टी कौन से ये वर्ष आपके लिए शुब रहेगा, चली दोस्तों अब आपको बताते हैं, वे अब साही के लिए और स्टूडन्स की शिक्षा के लिए करीएर के लिहासे ये वर्ष कैसा रहेगा, तो जो लोग फ्रेश है ने होने अपने करीएर की शुर मिलेंगे, आप बस अपनी कड़ी मेहनत और कारे कुशलता के जरीये, आप अपनी करीयर में तरक्की पाएंगे, इस वर्ष मा लक्षमी की करीपा भी आप पर बनी रहेगी और आपको धन की कोई कमी नहीं होगी, वर्ष की शुरुआत से ही दोस्तों आपके लिए साल बहु अच्छा रहेगा, घर परिवार में भी दोस्तों आपका महौल अच्छा रहेगा, वर्ष का मद्य बाग भी कारोबार से जुड़े जातकों के लिए अच्छा रहेगा, पार्नशी में आपको इस वर्ष फाइदा मिलेगा, आप किसी के साथ मिलकर किसी नए स्टार्ट अप की शुरुआत कर सकते हैं इस वर्ष आप बिजनस ट्रिप के जरिये विदेश जाने का आपको मौका मिलेगा फैशन ब्यूटी पालर कुकिंग एक शेतर में आप अपना कुछ नया स्टार्ट अप शुरू कर सकते हैं करियर में एक अगर नहीं शुरुआत करने हैं तो साल दो वर्ष अपना कीमती समय बरबाद करने से बचना होगा और ये वर्ष कुछ अच्छा कर दिखाने का है आप अपनी स्किल्स का उत्तम पर योग करें स्टूडेंट्स यदि आप कला के कशेतर से जुड़े हैं तो आपके अंत में साल के अंत में आपको अच्छानक बड़ा स आने वले वर्ष में तो बात करेंगे दोस्तों प्रेम राशीफल 2024 की प्यार का हल कैसा रहेगा तो करकराशी वालों के लिए साल 2024 जीवन में आपके इस वर्ष नए दोस्त नया प्यार और नए उमंग लेकर आएगा करकराशी के लवर्ष के लिए ये बहुत ही शुप वर् पिश्टों की होगी हो सकते हैं आपकी दोस्ती में ही आपका प्यार छुपा हो और आपको एसास भी ना हो जी हां दोस्तों इस वर्ष आप अपने दोस्त के साथ ही शादी के बंदर में बन सकते हैं प्यार को शादी में बदना का विचार बना रहे हैं तो ये वर्ष आपके लिए अच्छा रहेगा वही विवाही की जीवन के अगर बात करें तो यह वर्ष सुक समरीदी से बरा रहेगा आप अपने जीवन साती को खुश रखने की कोई कसर नहीं छोड़ेंगे आप अपनी मैरी लाइफ को सक्सेस्फुल बनाने के लिए हर कोशिश करेंगे सही विवार के सदस्यों का एक दूसरे के प्रती प्यार और समान बढ़ेगा आप घर की साथ सजावट पर भी सवर्ष द्यान देंगे इस वर्ष आपके घर में धार्मी कारे हो सकते हैं आपको इस वर्ष अपने पार्णर पर अटूट विश्वास बनाए रखना है और इसी से दोस्तों आपके रिष्टे की नीव मजबूत होंगी लव लाइफ के लिए रिष्टों में मजबूती वड़ेगी मदूरता आएगी आपका अपने प्रिये के प्रती प्रेम बार इस वर्ष और बढ़ेगा आप लोग एक दूसरे को स्पैशल फील करवाने के कोई कोई मौ के आएंगे जिस टाइम दोस्तों आप रुमैंटिक पलों का अनंद लेंगे आप किसी रुमैंटिक ट्रिप पर गोमने का जा सकते हैं बीच बीच में दोस्तों कैंडलाई डिनर भी कर सकते हैं करकराशी के जीवन साथी को उनके करियर में इस वर्ष बड़ी उपलबधी मि बहाई बेहनों का भी स्पोर्ट इस वर्ष मिलेगा जो नव विवाही जोड़े हैं अपनी मैड लाइफ को इंजॉय करते हुए नजर आएंगे इस वर्ष आप दोनों कपल्स विदेश जात्रा में भी घूमने जा सकते हैं करकराशी कुछ लोग इस वर्ष फैमली प्लैन भी कर सकते हैं आप में से दोस्तों करकराशी कुछ जात्कों का संतान प्राप्ति का सुख भी प्राप्त होगा प्यार के मामलों में ये वर्ष बहुत ही अच्छा और उत्नम रहेगा आप अपने पाने के साथ खुश भी रहेंगे और उनके जिजबातों का समझेंगे जो केले हैं करकराशी के जातक अकेले रहने वालों के भी दोस्तों इस वर्ष खुश कबरी मिलेगी आपके जीवन में प्यार की दस्तिक होगी यानि कि प्यार की एंट्री हो सकती हैं आपके जीवन में कोई ऐसा चक्सा आएगा जो आपके जिंदगी को बदल कर रख रख लाती हैं स्वासत्य कैसा रहें काने वाले वर्ष में आपका सॉस्तिक हो सकती है इस वर्ष आप अपनी सहथ को वाणों के प्रतीब कारी करेंगी क्योंकि नूस्त वोर्ष आस था ची खिए बढ़ा कोई नहीं है स्वस्त और तंदरुस्त रहना हमारी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ पर सक्रात्मक पर भाव डालेगा इस वर्ष आप अपने डेली दिन चर्या में सुबर शाम गूमने की आदत डाले बोजन में दोस्तों अपने हाल्थी लाइफस्टाइल को अपनाएंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा अनलस्या को इस वर्ष अपने आप पर हावी ना होने दे अपने लिए भी इस वर्ष को समय जरूर निकाले आप नेमित योग और एक्सरसाइज को दिन चर्या में शामिल कर सकती है इस वर्ष आपके परिवार की किसी बड़े सदस्य की सेथ भी खराब हो सकती है इसलिए आपके पीता या आपके बड़े भाई की तबियत चिंता का विशे बनेगी तो आपको सदा दे चाती है अगर कोई घर पर बिमार है तो उनका तुरंद इलाज करवाएं इस वर्ष आपको अपनी परिवार में से अधिक से अधिक समय बिताना होगा और अपनी परिवार वालों की सेथ का भी ध्यान रखेंगे तो यह आपके लिए बहुत अच्छा रहेंगा वर्ष दोज़ार चौबिस के अंतर तक दोस्तों आपकी सेथ में कहीं पॉजिटिव बदलाब भी आएंगे काम के बीच बीच में थोड़ा ब्रेक अवश्य लेजे आपकी हालत के लिए अच्छा रहेगा आप हर काम में अपना बैस्ट देंगे और आप एक उत्तम सेथ का अनंद भी सवश लेंगे जो पिछली विमारियां थी आपको उनसे भी राहत मिलेगी इस सवश में रुजाना सूरे को जल अर्पित करने से आपको सेथ से जूड़ी किसी भी तरह की समस्य असे चुटकारा मिल सकता है तो आनिमल अवर्श आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा जिन जातकों की राशी कर्क हैं प्यार के मामले में, धन के मामले में, करियर के मामले में लेकिन दोस्तों सियत के प्रतिया आपको थोड़ी सी साफदाने सवश बर्तने की सलाँ देती हूं मैं आपको बाकि साल दोज़ार चौबिस आपके लिए बहती ज्यादा शानदा रहेगा